नमस्कार दोस्तों आप सब एक आगवार फिर से स्वागता है यूटूब चैनल प्लेसमें स्टोर में दोस्तों हम इस वीडियो में बात करने वाले हर्याना में आई एक और नई वेकंसी के बारे में दोस्तों हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमीशन ने इंजीनियर की वर्ती के लिए वर्ष 2019 का पहला नोडिफिकेशन जारी कर दिया है तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दीजेगा अगर आप चैनल प्रने आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं बूलिएगा तो चलिए चलते हैं आपके रहे हमारी अपनी वेबसाइट प्लेस्मेंस्टो डॉट कॉम पर यहां पर हम बात कर रहे हैं एच एससी रिक्रूट्मेंट 2019 के वारे में दोस्तों कुल जो पद है उननचास है और इंजीनियर्स इलेक्रिकल की जो है वेकेंसिया है इनके लिए एजुकेशन की अगर बात करें तो वो रहेगी आपकी डिप्लोमा इन इलेक्ट्रीकल बाकी की जो डिटेल्स है वो नोटिफिकेशन में आपको मिलेंगी जो ओफिसल नोटिफिकेशन है उसका लिंक मैं वीडियो के लास्ट में आपको देने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि कब से आप इसको अपलाई कर पाएंगे जिसकी डेट भी आ चुकी है तो वीडियो को लास तक जरूर देखे बात कर लेते हैं एस डिटेल की कि कौन कौन इसको भर सकता है या अपलाई कर सकता है 18 से 42 साल के जो युवा है वो अपलाई कर रहेंगे और 5 मार्च 2019 तक आप इसकी जो है लास डेट है यानिके इस दिन तक आप अपलाई कर सकते हैं अब बात कर लेते एक्जामिनेशन फीस की तो एक्जामिनेशन फीस है जर्नल मेल फीमेल जो कैंडिडेट्स रहेंगे उनके लिए 150 रुपे रखी गई है जर्नल फीम इस फीमेल कैंडिडेट्ट जो हर्याना निवासी है उनके लिए 18 रुपे जो है फीस रखी हुई है अगर पेश केल की बात करें तो वो रहेगा आपका 35,400 रुपे अब बात कर लेते हैं सेलेक्शन प्रोसेस की तो सेलेक्शन जो आपका रिटन टेस्ट के माध्यम से होगा यानिके रिटन इकजाम आपका होने वाला है दोस्तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था नोटिफिकेशन जारी हो चुका है तो नोटिफिकेशन का लिंक मैंने यहां पे दिया हुआ है इस पे आप क्लिक करके अपना नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लें जैसे मैंने आप आपको बताया था 2019 का ये पहला नोडिफिकेशन है इसमें काफी सारे डिटेल है अपलाई करने से पहले आप इसको ध्यान पूरक पढ़ ले और ये ओनलाइन अपलाई होने वाली वेकंसी है तो ओनलाइन अपलाई का लिंक मैंने यहां पे दिया हुआ है इसके माध्यम से पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक और शेयर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ने भूले मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार धन्यवाद